Hello dear students, this is R.K. Sharma from R.K. English Tutorials. Dear students, आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ, A Notice on Blood Donation Camp. Dear students, notice draft करने के लिए, हमें सबसे पहले हमारे institutions का name mention करना होता है, जो हमारे notice में हमने mention किया है, सबसे उपर. इसको mention करने के लिए, इसको आप highlight भी कर सकते हो, या यहाँ पर आप different color का paint भी यूज़ कर सकते हैं, जो हमने किया हुआ है, Government Girls Higher Secondary School, सारंगपुन, मदर प्रदेश. इसके जश्ट बाद आपको एक box में, full in capital letters, आपको title देना है, Notice like this, इस प्रकाशे, and इसी के साथ आपको mention करना है आपकी date, date का format, as you wish, you can choose, जैसा आप चाहें, वेसा ही आप choose कर सकते हैं, यहाँ पर हमने जो है, firstly date लिया है, उसके बाद month name दिया है, उसके बाद year दिया है, जैसा की दिखाया गया है, आप देख सकते हैं, उसके जैस्ट बाद notice के जैस्ट नीचे हमें mention करना है हमारी heading, कि हम तिस topic के उपर information देना जाते हैं, तो यहाँ पर हमने इस पश्ट किया है, clear किया है कि हमारा जो information हम दे रहे हैं, वो किसके बारे में दे रहे हैं, blood donation camp के बारे में, इसको आप highlight करने के लिए underline भी कर सकते हैं, और different pain का प्रयोग भी कर सकते हैं, अब जो information से हम देना चाहरे हैं, students को हम उसे mention करेंगे, यहाँ पर हम लिख रहे हैं, our school is organized a blood donation camp, on 20 September 2019, means हमारा school जो है, जो school हमने mention किया, government girls school, वो एक organize कर रहा है, एक blood donation camp का कप कर रहा हैं, 20 September 2019 को, यहाँ पर हमने उसका timing में, mention किया हुआ है, जो आपका timing है, 11 a.m. to 4 p.m. यह जरूरी होता है, क्योंकि आप inform कर रहे हो, तो पता होना चीए कि किस टाइम पर, आपकी event टेक प्लेस करने वाली हैं, अब कोई व्यक्ति क्यों करेगा, blood अपना donate, तो उसके लिए हम लिख रहे हैं, कि a healthy person can donate blood after every 3 months, मतलब प्रत्यक तीन महा के बाद, कोई भी स्वश्थ व्यक्ति अपना, जो blood वो donate कर सकता है, और उसकी body को उससे कोई problems भी नी होगी, कि कोई हार में भी नी होगा, कोई नुकसान नी होगा, it is very noble cause, यहाँ पर हम बता रहे हैं कि यह बहुती अच्छा कार्य होता है, and all are requested, हम सभी से request कर रहे हैं, कि सभी से निवेदन कर रहे हैं, कि I volunteers themselves in this humanitarian task, मतब कि यह उपकार का जो कार्य किया जा रहा है, इस कार्य में आकर कि अपना सवयोग प्रदान करें, and make this camp successful, और इस camp को successful बनाएं, मैंसे इसको success करें सफलता है कि और ले जाएं, अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि certificate will be awarded to the donors by the school, मतब स्कूल साइसा जो है आपका institution से है, उसके द्वारा certificates से भी दिये जाएंगे, यहाँ पर आपको फिर से mention करना है, जो चीज़े हो कि date, आपको date बताना है, date क्या है, timing क्या है, and venue क्या है, venue means place, कि उसका place क्या है, place means to assembly hall, and आपका name आपको mention करना है, like यहाँ पर हमने mention किया हुआ है, रिना वर्मा जो इसकी post है, headgals, thank you for watching,